हेलो एवरिवन सबसे पहले आपको चाहिए कुछ पत्थर जो साफ और सपाट हो अब हम बात करते हैं पैंटिंग आईडियास की आप इन पत्थरों पर विभिन सब्जियों की पैंटिंग कर सकते हैं जैसे टमाटर, गाजर और बैंगन यहाँ आपके गार्डन को और भी आकरशक बनाएंगे आप पत्थरों पर लेडिब और तितली की पैंटिंग भी कर सकते हैं यह आपकी गार्डन में जीवन तता लाएंगे और बच्चों को भी बहुत पसंद राएंगे अगर आपको पैंटिंग में मजा आता है तो आप पत्थरों को भूलू और पौधू के नाम की नेम प्लेट्स भी बना सकते हैं जैसे तुलसी, पुदीना, धनिया इससे आपको अपने पौधू की पहचान करने में भी आसानी होगी इससे आपका बगीचा और भी आकरशक लगेगा या फिर आप डिफरेंट फ्लावर्स पेंट कर सकते हैं जैसे की सनफ्लावर, गुलाब अगर आपको पेंटिंग का समय नहीं मिलता या पेंटिंग करना मुश्किल लगता है तो आप बजार से रेडिमेड रंगीन पत्थरों का भी उप्योग कर सकते हैं ये पत्थर विभिन रंगों और डिजायनों में उपलब्ध होते हैं और इन्हें बगीचे में सजाने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है पत्थरों को सजाने का एक और तरीका है कि आप उन्हें विभिन आकारों में व्यवस्थित करें आप छोटे और बड़े पत्थरों का मिश्रन बना कर एक सुन्दर पैटन बना सकते हैं इससे आपका बगीचा और भी सुन्दर और आकर्शक लगेगा आप पेंटिंग के लिए एक्रिलिक पेंट कलर्स या फिर एक्रिलिक पेंटिंग पैंस का उप्योग कर सकते हैं अगले भाग में हम और भी आसान और मज़ेदार गार्डन डेको आइडियास के बारे में बात करेंगे तब तक के लिए खुश रहिए और अपने गार्डन को खुबसूरत बनाईए और हाँ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले लाइक और शेर भी करें बाई